अस्सलाम वालेकुम, आज मैं बना रही हूँ समोसे की डिफरेंट टाइप्स ऑफ फोल्डिंग्स। जो नॉर्मली samosa बनाते हैं उसकी फोल्डिंग नहीं, इस Ramzan में कुछ अलग सा फोल्डिंग बनाने के लिए रेडी करी हूँ। चलिए इसकी प्रिपरेशन देखते हैं। सबसे पहले एक बाउल ले ली हूँ, इसमें ऐड करूँगी मैदा। आप चाहे तो वीट आटे को भी ले सकते हो। इसमें ऐड करी हूँ थोड़ा सा साल्ट और ऑयल। इसको अच्छे से मिक्स कर लेते हैं। फिर थोड़ा-थोड़ा पानी डालते हुए इसको अच्छे से गूंद लेते हैं। एक सॉफ्ट डो की तरह इसको गूंदना है आटे को। आप देख सकते हो ऊपर से थोड़ा सा अप्लाई ऑयल को अप्लाई करके इसको टेन मिनट्स के लिए साइड में रख लेते हैं। आप देख सकते हो टेन मिनट्स हो गया है, कितना सॉफ्ट डो रेडी हो गया है। अभी थोड़ा सा इसको मसल लेते हैं। इसको थोड़ा सा मसल के इसको टू पार्ट्स में अलग कर लेते हैं। आप देख सकते हो एक पार्ट को साइड में रख लेती हूँ और एक और पार्ट मैं भी थोड़ा सा आटा ले ली हूँ। इसको एक बड़ी रोटी की तरह बेल लेती हूँ। अब देख सकते हो इसको एक बड़ी रोटी की तरह इसको बेल लेते हैं। आप देख सकते हो एक बड़ी रोटी की तरह इसको बेल ली हूँ। अभी मैं एक कोई कटर लेकर, आपके पास कटर हो तो कटर यूज़ करके इसको कट कर लेना, या फिर मैं छोटे से कटोरी ले ली हूँ, इससे इसकी मदद से मैं इसको छोटे छोटे पूरियों की तरह कट कर लूँगी। आप चाहे तो अलग से छोटे छोटे ही बेल सकते हो, लेकिन मैं इक्वल साइज आने के लिए इस तरह से कट कर रही हूँ। आप देख सकते हो सारे पूरियाँ एक ही साइज़ के हैं। बचे हुए सारे पेड़ों सारे पेड़ों को भी इस तरह से ही बेल के मैं साइड में रख लेती हूँ। फिर हम सारे फोल्डिंग्स एक बार बनाएंगे। आप देख सकते हो छोटे छोटे पूरियों की तरह, और पूरियों से भी थोड़े से बड़े अलग से बना लेती हूँ मैं, क्योंकि डिफरेंट डिफरेंट फोल्डिंग्स है तो डिफरेंट डिफरेंट रोटियों की तरह भी इसको बेलना है। आप देख सकते हो सब कुछ अच्छे से बेल के रेडी हो गया है। अभी फोल्डिंग स्टार्ट करते हैं। अभी मैं एक छोटी सी पूरी को ले ली हूँ मैं, इसमें ऐड करी हूँ स्टफिंग। आप देख सकते हो किस तरह से मैं फोल्ड करती हूँ। आप वीडियो में देखना मैं किस तरह से फोल्ड करती हूँ, उसी तरह से आपको फोल्ड कर सकते हो। बहुत ईजी से सिंपल सा ही जो समोसे की फोल्डिंग रेडी हो जाती। अब देखिए एक और बताती हूँ मैं आपको, कितना सिंपल से रेडी हो गया है। एक और बताती हूँ।
आप देख सकते हो कितना इजी से फोल्डिंग रेडी हो जाती है समोसे की। जो बच्चों को वेजेस, बच्चे तो वेजेस खाते ही नहीं, इस तरह से आप डिफरेंट डिफरेंट फोल्डिंग्स बना के बच्चों को देंगे। आप कुछ भी स्टफ़ करो, बच्चे तो खुशी खुशी खा लेते हैं। मैं तो घर में इस तरह से ही करती हूँ, जो बच्चों को वेजेस खिलाना हो, जो उनको बिल्कुल भी पसंद नहीं है वो चीज़ उनको खिलाने के लिए मैं इसी तरह डिफरेंट डिफरेंट फोल्डिंग्स बना के उसको खिला देती हूँ। इसमें थोड़ा सा चीज़ भी ऐड कर देना और भी खुशी से खा लेते हैं। बच्चों के बड़ों को भी बहुत पसंद आएंगे। आप देख सकते हो कितने ईजी से मैं फोल्डिंग्स बना लेती हूँ। आप Ramzaan में इफ्तारी के लिए नहीं, नॉर्मल टाइम पे भी आप बच्चों को इस तरह से बना के दे सकते हो। अभी तो मैं एक और फोल्डिंग देखते हैं। एक फोल्डिंग तो हो गई है, नेक्स्ट सेकंड वन। जो गुजिया बनाते हैं उसी तरह से इसको फोल्ड करना है। इसको थोड़ा सा डिज़ाइन देने के लिए एक फोक की हेल्प से इसको प्रेस कर लेते हैं। आप देख सकते हो कितना इजीली बन जाते हैं। नॉर्मली samosa फोल्डिंग बनाने से भी ये बहुत सिंपल से इजी रेसिपीज़ है ये। आप देख सकते हो। आप देख सकते हो मैं सेम फोल्डिंग बनाकर इसको थोड़ा सा फोक की हेल्प से होल्स बनाती हूँ। आप चाहे तो चिकन के ख़ीमे को आप बिना पकाए कच्चे ख़ीमे की आप स्टफिंग कर रहे हो तो इस तरह से थोड़ा सा होल्स बना लेना फोक की हेल्प से। ख़ीमा अंदर तक भी आसानी से पक जाएगा। जो जब हम डीप फ्राई करेंगे मीडियम फ्लेम में, ख़ीमा आसानी से अच्छे से अंदर तक पक जाएगा। आप देख सकते हो इस तरह से। आप इस तरह से करके ओवन में भी आप बेक कर सकते हो। एक और फोल्डिंग देखते हैं। जो एक रोटी की तरह एक बड़ी सी रोटी ले ली हूँ मैं। आप चाहे तो स्प्रिंग रोल के शीट्स को भी यूज़ कर सकते हो। इस तरह से कट्स लगा लेती हूँ मैं। अभी मैं इसमें रखूँगी स्टफिंग।
अभी स्टफिंग को रख लेते हैं। इस पर तो मैं थोड़ा सा पानी को अप्लाई कर लेती हूँ ताकि अच्छे से स्टिक हो जाए। सारा ऑयल ख़राब हो जाएगा, स्टफिंग बाहर आ गए तो, इसलिए थोड़ा सा वाटर को अप्लाई कर लेते हैं और फिर हम स्टफिंग को रख लेते हैं। आप देख सकते हो, आपको जितनी स्टफिंग रखना है उतनी रख लेना। मैं तो कुछ ज़्यादा ही स्टफिंग रखती हूँ, मेरे घर में तो स्टफिंग फुल रहना चाहिए। जब भी samosa बनाओ, कुछ भी बना लो, हमारे घर में तो स्टफिंग कुछ ज़्यादा ही रहना चाहिए। स्टफिंग कम हो तो चाहे चिकन की हो, वेजिस की हो या अंडे की हो, कुछ भी हो, स्टफिंग तो फुल रहना चाहिए, तभी मज़ा आएगा। आप देख सकते हो किस तरह से मैं फोल्ड करती हूँ। इसको थोड़ा सा हल्के हाथों से इसको फोल्ड करना है। अब देख सकते हो, अब साइड्स में ज़रूर देखना, थोड़ा सा भी स्टफिंग आने के लिए कोई चांस नहीं है। आप देख सकते हो कितने अच्छे से इसकी फोल्डिंग हो गई है, थोड़ा सा भी स्टफिंग बाहर नहीं निकलेगा। इसको साइड में रख लेती हूँ और एक और बना के बताती हूँ उसी तरह से। जो एक रोटी की तरह लेकर इसको अच्छे से कट्स लगाना है। जो भी मैं फोल्डिंग दिखा रही हूँ इन सारे चीज़ों को आप ओवन में बेक कर सकते हो, आराम से इसको बेक कर सकते हो। थोड़ा सा एग वॉश कर लेना ऊपर से, या नहीं करे तो भी चलेगा, अच्छे से आप इसको ओवन में बेक कर सकते हो। इसको भी थोड़ा सा वाटर को लगा लेना। आप स्प्रिंग रोल शीट को यूज़ करते हो तो आप मैदे के बैटर को थोड़ा सा लिक्विड वाटर यूज़ करके उसको अप्लाई कर लेना, वो अच्छे से स्टिक हो जाएंगे। आप देख सकते हो मैं स्टफिंग को रख ली हूँ। मैं भी स्टफिंग रख के साइड्स में फोल्ड कर लेते हैं। सेम जैसे स्प्रिंग रोल को फोल्ड करते हैं उसी तरह से इसको भी फोल्ड करना है। एकदम टाइटली इसको पीछे की तरफ लेना है और इसको हल्के हाथों से फोल्ड करना है। इसको अच्छे से स्टिक कर ली हूँ।
थ्री samosa foldings तो हो गए हैं, अभी हम फोर्थ वन देखते हैं। एक और पेड़े को ले ली हूँ मैं, इसको अच्छे से बेल कर इस तरह से जो राइट में लेफ़्ट में फोल्ड करना है और बीच में से थोड़ा सा सेंटर में प्रेस करके और टर्न करके इसको सेंटर में स्टफिंग रखना है। सेंटर में स्टफिंग रखकर इसको फोल्ड कर लेते हैं। आप देख सकते हो फोल्ड करके इसको जो तीनों साइड्स में इसको अच्छे से प्रेस कर लेते हैं। आप देख सकते हो कितने अच्छे से मैं इसको प्रेस कर ली हूँ। अभी इसको फोक की हेल्प से इसको थोड़ा सा डिज़ाइन दे देते हैं। आपको जो भी स्टफिंग रखना है आप रख सकते हो, लेकिन वो लिक्विड नहीं रहना चाहिए, एकदम ड्राई वाली स्टफिंग हो तो सारे samosa के बहुत अच्छे से आएंगे। आप देख सकते हो फर्स्ट वन और सेकंड वन। फर्स्ट फोल्डिंग तो हो गई है, सेकंड फोल्डिंग हो गई है, थर्ड फोल्डिंग और फोर्थ फोल्डिंग। काफ़ी लोगों को इसकी फोल्डिंग तो काफ़ी लोगों को मालूम होगी, लेकिन फिर भी मैं जो मैं ट्राई करी हूँ उसको तो मैं शेयर करी हूँ। अभी ऑयल को अच्छे से गर्म करके मीडियम फ्लेम में इसको डीप फ्राई कर लेते हैं। सारे samosa foldings को भी इसी तरह से डीप फ्राई कर लेते हैं। मीडियम फ्लेम में ही इसको फोल्ड डीप फ्राई करना है। अभी मैं सारी चीज़ों को अच्छे से फ्राई कर ली हूँ। इसको एक प्लेट में निकाल के सर्व कर लेते हैं। टमाटो केचप के साथ या ग्रीन चटनी के साथ या फिर मायोनीज के साथ भी इसको सर्व कर सकते हो। इफ्तारी के लिए ही नहीं, Ramzan में नहीं, आप समर में भी बच्चों के लिए आसानी से इसको बना के दे सकते हो। आप देख सकते हो कितने अच्छे से क्रिस्पी क्रिस्पी जो four different types of samosa foldings ready हो गए हैं। I hope कि आप सबको पसंद आए होंगे। आप लोग अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किए हो तो प्लीज़ लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। Thanks for watching.